गुड मॉर्निंग बच्चों। आज मैं थर्ड क्लास का English का ये चैप्टर पढ़ाऊँगी, जिसका नाम है the rooster, the cat and the mouse. Once upon a time a little mouse decided to go out and see the world. एक बार की बात है, एक छोटे से चूहे ने सोचा कि मैं बाहर जाता हूँ और इस दुनिया को देखता हूँ। After travelling for a long time he came to a farm yard. बहुत देर घूमने के बाद वो एक फार्म यार्ड में आ गया। फार्म यार्ड यानी कि जहाँ पर जानवरों को पाला जाता है। There he saw two large animals that he had never seen before. वहाँ पे उसने दो जानवर देखे जिसे उसने पहले कभी नहीं देखा था। One was quite large and handsome with four legs. एक तो बहुत ही बड़ा था और दिखने में बहुत ही सुंदर था और उसके चार पैर थे। He was covered all over with fur and had long whiskers. उसके ऊपर वो फर से कवर्ड था। फर आप ऐसे समझ लीजिए जैसे उसकी बॉडी पे कॉटन की गद्दे जैसी एक परत लगी हुई थी और उसकी लंबी लंबी मूछें थी। This animal was dozing against a wall. और ये जो जानवर था ये एक दीवार से सटकर सो रहा था। The other animal was terrible to see. और जो दूसरा जानवर जानवर था वो देखने में बहुत ही भयानक लगता था। It has two legs, red, yellow, उसके and green feathers and a bad tempered look. उसके दो पैर थे, रेड, येलो और हरे रंग के पंख थे और वो देखने में भी बहुत ही बुरे टेम्पर का लग रहा था, यानी कि वो गुस्से में लग रहा था। A pair of angry red eyes glared at the little mouse. और दो गुस्से से भरी आँखें उस छोटे से चूहे को देख रही थी। अब हम नेक्स्ट पेज पे आ गए हैं। How do you do, the mouse began. चूहे ने उससे पूछा कि तुम कैसे हो? But the creature simply puffed up his chest and screeched aloud, Kuckadoo cock a doodle doo. चूहे की ये बात पूछने पर उस जानवर ने बस अपना शरीर उठाया और उसने जोर से कुकड़ू कहा। This scared the little mouse so much that he ran to a small hole in the wall and dived in. और ये आवाज़ सुनकर वो छोटा सा चूहा बहुत डर गया और वहाँ पर जो भी एक छेद था दीवार में वहाँ पर जाके घुस गया।
Inside were three other mouse. अंदर उसने देखा कि तीन और चूहे थे। Where did you come from they asked. उन चूहों ने उससे पूछा कि तुम कहाँ से आए हो? The little mouse told them his story. उस छोटे से चूहे ने उन्हें अपनी कहानी बताई। And I only just escaped from the terrible monster, he finished. और उसने कहा कि अभी अभी मैं उस भयानक जानवर से बचते बचाते आ रहा हूँ। Where am I now? अब मैं हूँ कहाँ? We are field mice and this is our home, the other mice told, and you are a very lucky mouse. उन चूहों ने उसे बताया कि हम फील्ड माइस हैं, मतलब कि हम खेतों में रहते हैं और यही हमारा घर है। और उसने ये भी कहा, और उन छो, तीन छोटे चूहों ने उस दूसरे चूहे से ये भी कहा कि तुम बहुत ही भाग्यशाली हो। The creature that frightened you is just a rooster. और जो जानवर जो तुम्हें डरा रहा था वो एक रोस्टर है, वो तो खाली एक मुर्गा है। He will not hurt you, वो तुम्हें कुछ नहीं करेगा। But the handsome animal with fur is a cat, our deadliest enemy. लेकिन जो जानवर देखने में बहुत ही अच्छा लगता है और उसके पास फर है वो एक बिल्ली है और वो ही हमारा जानलेवा दुश्मन है। If he had seen you he would have gobbled you up. अगर उसने तुम्हें देख लिया होता तो फिर वो तुम्हें खा जाता। And so the little mouse learned a very important rule. और इसी से उस छोटे से चूहे ने एक बहुत ही ज़रूरी रूल सीखा। You can not always जज someone by the way he or she looks. उसने ये सीखा कि किसी के कोई कैसा दिखता है इससे तुम ये पता नहीं लगा सकते कि वो कैसा है। इंसान की सीरत से उसकी इंसान की सूरत से उसकी सीरत नहीं पता लगाई जा सकती।